हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी फार्मासिस्ट ज्योति और आज मैं इस वीडियो में Cyclopam सस्पेंशन के बारे में पूरी जानकारी देने वाली हूं कि Cyclopam सस्पेंशन क्या है, इसे क्यों दिया जाता है और किसे दिया जाता है और कैसे यूज़ किया जाता है और इसे लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो अगर आप ये पूरी जानकारी जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यह बात कर लेते हैं कि Cyclopam सस्पेंशन क्या होता है। Cyclopam सस्पेंशन dicyclomine और simethicone से बना है। इसमें dicyclomine 10 mg और simethicone 40 mg प्रेजेंट है। इसका यूज़ पेट की कई प्रॉब्लम जैसे पेट में सूजन, ऐंठन, डकार और अदर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम के इलाज के लिए यूज़ किया जाता है और इसका यूज़ छः महीने से ज़्यादा उम्र के शिशुओं और एक साल से बड़े बच्चों में किया जाता है। तो अगर आपके बच्चे में पेट दर्द, ऐंठन और गैस की प्रॉब्लम है तो आप इस सस्पेंशन को अपने बच्चे को दे सकते हैं। इससे आपके बच्चे का प्रॉब्लम कम हो जाएगा या फिर ठीक हो जाएगा। इसके अलावा यह सस्पेंशन पेट और आंतों की मांसपेशियों को आराम देता है और पेट की गैस को आसानी से बाहर निकाल देता है। अब मैं आप लोगों को इसके डोसेज के बारे में बता देती हूँ कि कैसे आपको इसे अपने बच्चों को देना चाहिए। तो अगर आपका बच्चा छः महीने से ज़्यादा उम्र का है तो उसे आप एक चम्मच से आधे चम्मच डेली दे सकते हैं। इस सस्पेंशन को यूजली भोजन के बाद दिया जाता है या आपके बच्चे के डॉक्टर के कहे अनुसार दिया जाता है। इस दवा को हर दिन एक ही टाइम पर दें ताकि आपके बच्चे के शरीर में दवा का कांस्टेंट लेवल बने रहे। अपने बच्चे के डॉक्टर से एडवाइस लिए बिना इस दवा को देना बंद ना करें, क्योंकि ऐसा करेंगे तो आपके बच्चे के लक्षण दोबारा आ सकते हैं। Cyclopam सस्पेंशन के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट भी हैं। इससे आपके बच्चे के मुंह में सूखापन, चक्कर आना, कमजोरी, नींद और मतली हो सकती है। लेकिन आपको इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये साइड इफ़ेक्ट टाइम के साथ अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। और यदि कोई साइड इफ़ेक्ट ठीक नहीं होता है या बिगड़ जाता है तो कृपया अपने डॉक्टर से एडवाइस लें। तो अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.